Hello everyone, welcome back to my channel. I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और मॉर्निंग का टाइम है, व्रत है ग्यारस का, तो उपवास है मतलब ग्यारस का, तो खाना बनाना नहीं था, बच्चों के लिए टिफ़िन का कर दिया है मैंने। तो लेके गए थे पकोड़े टिफ़िन में, वो रोटी नहीं खाने का मन था उनका, तो पकोड़े बना दिए थे। तो बस वो ऑयल बचा था तो उसको ढक के साइड में रख दिया है मैंने। तो उसमें और भी कुछ बना लूँगी मैं, क्योंकि जला हुआ है तो उसको वही ऐसे ही यूज़ कर लूँगी। और यहाँ पर कर रही हूँ क्लीनिंग, तो काउंटर टॉप क्लीन कर लूँगी, उसके बाद खिचड़ी बनाऊँगी साबूदाने की। साबूदाने भिगो के रखे हैं मैंने अपने लिए ही, थोड़े ही, और भोग लगाऊँगी भगवान को, तो इसीलिए मैं पहले क्लीनिंग कर लूँगी, उसके बाद ही बनाऊँगी भोग के लिए प्रसाद और खिचड़ी। तो देखिए यहाँ पर मैंने काउंटर टॉप क्लीन कर लिया है और अब यहाँ पर सिंक को इसी तरीके से डेली क्लीन करती हूँ मैं, एक टाइम सुबह में, शाम को इतनी सिंक वगैरह नहीं करती हूँ, सिर्फ काउंटर टॉप ही क्लीन करती हूँ। सुबह मैं पूरा अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि ठंड है तो नहीं होता है इतना दो दो टाइम। तो मॉर्निंग में बहुत अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ और शाम को सिर्फ काउंटर टॉप को ही क्लीन कर पाती हूँ, सिंक नहीं करती हूँ। हो जाता है, इतना गंदा नहीं होता है, दिन में एक बार तो बहुत अच्छे से हो ही जाता है, इसीलिए ठंड भी है काफ़ी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने धो लिया है सिंक को और कितने अच्छे से चमक गई है। और अब यहाँ पर मैं पहले अच्छे से कपड़े से इसको पोंछ लूँगी, सूखे कपड़े से ही पहले पोंछ लिया है अच्छे से गैस को, उसके बाद इसको धोकर फिर वापस इसको घुमा लूँगी अच्छे से। इसी तरीके से क्लीन कर लेती हूँ मैं। तो काउंटर टॉप क्लीन कर लिया है और यहाँ पर कपड़े भी हो गए थे, तो पहले कपड़े सुखा दूँगी, क्योंकि धूप फिर चली जाती है तो कपड़े सूख नहीं पाते हैं, और वैसे भी ठंड है तो वैसे भी नहीं सूख पाते हैं, तो थोड़ा जल्दी सुखा लूँ तो हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ इतने अच्छे से नहीं आती है हवा। और ये देखिए धूप है थोड़ी, तो मतलब आधी तो चली ही गई है, अब थोड़ी देर ही रुकेगी, तो फटाफट से सुखा देती हूँ।
Everyone, welcome back to my channel. I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और कपड़े सुखा दिए हैं मैंने और टिफ़िन वगैरह हो गया था बच्चों का सुबह, तो ये गैस अच्छे से कर लिया है क्लीन। तो अभी मैं बनाऊंगी ग्यारह से आज, तो खाना मेरा नहीं बनाया मैंने, तो अभी मैं बना रही हूँ सिंगाड़े कांटे का हलवा, भगवान को भी भोग लगाना है तो भोग लग जाएगा। और यहाँ पर भिगो के रखे हैं मैंने साबूदाने, तो इसकी खिचड़ी बना लूँगी थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं बनाऊँगी क्योंकि बच्चे नहीं खाने वाले, मना कर रहे थे खाने के लिए। तो सिंगाड़े के आटे का हलवा बना देती हूँ, तो भोग लगाने के लिए काम आ जाएगा। तो चलिए हलवा बनाते हैं।
तो यहाँ पर क्लीनिंग हो चुकी थी अच्छे से, तो यहाँ चढ़ा दी है मैंने कढ़ाई और इसमें मैं बनाऊँगी हलवा। तो यहाँ पर ये देखिए घी है, तो ये इस तरीके की पैकिंग आती है यहाँ पर, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। तो निकलता नहीं, एक तो ठंड है और फिर ऊपर से सब पाउच में रहता है तो अच्छे से निकल जाता है। इस तरीके से बॉक्स वाले पैकिंग में रहता है तो निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। मुझे नहीं पसंद आया इस तरीके की पैकिंग। तो बस इसको ऐसे गर्म करके निकाल रही हूँ। जो पाउच पैकिंग रहता है उसमें बहुत अच्छे से इजीली निकल आता है। तो यहाँ पर घी डाला है और थोड़ा सा डाला है मैंने आटा। साबुत सिंगोड़े लाकर मैंने उसको पाउडर बना के मिक्सी में और रख दिया था फ्रिज में। तो बस ये वही है। तो थोड़ा डाला है पहले घी, थोड़ा अंदाजन ही घी डाल दिया और थोड़ा आटा डाला है। फिर इस टाइम पे मुझे थोड़ा कम लगा था तो मैं और ले लूँगी थोड़ा आटा, क्योंकि काफ़ी कम लग रहा था। ज़्यादा नहीं बनाना है पर ये काफ़ी कम था, कम लगा मुझे, तो फिर मैंने थोड़ा सा और ले लिया था। और परफेक्ट मेजरमेंट मैं अंदाज़न ही ऐसे ले लेती हूँ, क्योंकि इस बनाते हैं तो फिर आदत हो जाती है। तो इसी तरीके से तो थोड़ा सा आटा मैंने और ले लिया और अच्छे से कर लूँगी मिक्स, और फिर देखूँगी जितना ज़रूरत होगा उतना घी डाल लूँगी। थोड़ा सा घी डाल दिया है और, और चला के देख लूँगी, जैसे मेल्ट होगा तो पता चल जाएगा। फिर ज़्यादा भी घी ऊपर तैरता है तो नहीं अच्छा लगता है। बस काफ़ी लगा मुझे, तो मिक्स कर लेंगे अच्छे से और इसको धीमी आंच पे भून लेंगे। और आप बर्फ़ी भी बोल सकते हैं, मैं इसको जमाऊंगी, हलवे की तरह रखूँगी नहीं, जमाऊंगी। बहुत अच्छी बनती है इसे बर्फ़ी टाइप, खाने में भी इजी हो जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए भुन चुका है बहुत अच्छे से, ब्राउन हो गया है। तो अब मैं डाल रही हूँ इसमें पानी। कई लोग गर्म करके भी डालते हैं तो आप वैसे भी डाल सकते हैं, पर मैं नॉर्मल ही डाल देती हूँ। चरू का पानी है, ठंडा तो है नहीं। तो बस ये इसको, इसमें जल्दी से ऐसे गांठें पड़ जाती है, तो इसीलिए मैंने स्पैचुला का यूज़ किया है, सिलिकॉन स्पैचुला का। तो इससे क्या होता है ना कि गांठें नहीं बनती है, और हो भी जाती है तो इससे हिल चलाने से वो अच्छे से सब क्लीन हो जाती है मतलब। तो देख सकते हैं आप ये अच्छे से हो गया, गांठें पड़ रही थी थोड़ी सी, लेकिन इससे चलाने से सब एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो इसलिए मुझे काफ़ी अच्छा लगता है।
तो यहाँ पर गैस स्लो है और होता जा रहा है तो तब तक मैंने ये ले लिया है जमाने के लिए, क्योंकि मैं जमाने वाली हूँ, ऐसे नहीं रखूँगी। मुझे जमाया हुआ ज़्यादा पसंद आता है। तो उसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा सा घी। टिन है मेरे पास, इसमें मैं केक वगैरह भी बना लेती हूँ और इस तरीके से कुछ जमाना हो तो वो भी जमा लेती हूँ। काफ़ी अच्छा लगता है मुझे ये। सब तरीके से यूज़ हो जाता है। तो मैंने घी ले लिया और उसको स्पेचुल स्पेचुला की मदद से ही मैंने उसको थोड़ा फैला लिया है, क्योंकि वैसे भी गर्म था तो वो मेल्ट हो गया उससे। और अच्छे से हो चुका है, इसमें से पानी सारा हो गया है तो मैं इसमें डाल दूँगी चीनी। तो बड़ा डब्बा ले लिया है मैंने, उसमें से निकाली है चीनी। डेली यूज़ वाले में से नहीं लिया है, क्योंकि उपवास है और भोग लगाना है मुझे, इसीलिए। तो देखिए, चीनी को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। रेडी हो चुका है हमारा हलवा। बस चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है, गैस ऑफ़ कर दिया है मैंने और इसको पलट लेंगे इसमें। और देखिए कितना इजीली निकल आता है। नॉन स्टिक में बनाओ बर्तनों में तो यही फ़ायदा रहता है, बहुत ही इजीली निकल जाता है, कुछ भी चिपकता जलता नहीं है। तो बस उसको मैं अच्छे से फैला लूँगी, एक जैसा कर लूँगी, क्योंकि उसके ऊपर मुझे डालना है काजू बादाम मतलब बादाम पिस्ता। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी खसखस डाल दी है, बहुत अच्छी लगती है इसे। और बादाम और पिस्ते की कतरन पड़ी थी तो वो थोड़ी थोड़ी मैंने डाल दी है, ज़्यादा नहीं डाली क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं आता है फिर, तो थोड़ी ही डाली है मैंने। और अब इसको मैं रख दूँगी साइड में ठंडा होने के लिए, उसके बाद इसके पीसेस करूँगी। तो तब तक मैं बना देती हूँ खिचड़ी। तो मैं लेट रात को नहीं खाती हूँ, तो सुबह में ही दोपहर तक ही खा लूँगी, मतलब लेट तक फिर होता नहीं है, हजम नहीं होता है, इसलिए। क्योंकि फिर खाते ही सो जाओ वो नहीं समझ में आता है, मुझे नहीं पसंद आता है, इसलिए मैं जल्दी ही खा लेती हूँ। और भूख भी लग जाती है, फिर पूरा दिन नहीं निकलता है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिंगदाने मैंने ले लिए भुन, सेम कढ़ाई में ही भुन लिए हैं और उनको रख दिया ठंडा होने के लिए। और यहाँ पर इनके कर लूँगी पीसेस, तो छोटे छोटे पीसेस ही कर रही हूँ मैं, ताकि एक ही बाइट में आराम से खा सके। ऐसा बच्चों को वैसा ही पसंद आता है, ज़्यादा बड़े बड़े नहीं पसंद आते हैं। तो देख लीजिए कट कर लिया और स्पैचुला से ही मैं निकाल लूँगी इसको, तो बहुत ही ईजीली निकल आता है, देख सकते हैं आप कितना ईजीली निकल आया है। तो यहाँ पर ये पीस निकाल दिए है मैंने, देख सकते हैं आप कितना अच्छा बना है, बहुत ही टेस्टी बनता है, तो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर अभी सिंगदाने जो ठंडे हो गए थे तो उनको मैं एक बार ही घुमा लिया है, ज़्यादा बारीक पाउडर तो करना नहीं है। और यहाँ पर निकाल लिया है घी, और बस इतनी देर में ही उस वक्त मैंने गर्म किया था और इतनी देर में फिर से जम गया। तो यहाँ पर कढ़ाई रख दी है मैंने, घी गर्म होने के लिए रखा है और आलू ले लिए हैं दो, उनका छिलका उतार के बारीक बारीक कट कर लूँगी। बॉईल नहीं किए है मैंने क्योंकि एक या दो आलू के लिए क्या कुकर चढ़ाना, तो मैं इसको ऐसे ही बारीक कट कर लूँगी। धो लिए हैं आलू को मैंने और छिलके बारीक बारीक पीसेस कर लूँगी तो हो जाएंगे, इसमें भून लेंगे। पहले उनको आलू को भून लूँगी। तो यहाँ पर छिलका उतार दिया है, हरी मिर्ची कट कर ली है मैंने और आलू को भी बारीक बारीक कट कर लूँगी।
तो यहाँ पर डाल दिया है घी में मैंने जीरा, सौंफ और डाल दी। करी पत्ता नहीं था वरना उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जो था उसी से बना लिया मैंने। अब डाल दिए हैं आलू और इनको अच्छे से भून लेना है। तो गैस मैंने यहाँ पे फुल ही रखा है क्योंकि इनका जो ब्राउन ब्राउन हो जाते भून जाते तो वो टेस्ट बहुत अच्छा लगता है खिचड़ी में। तो मैंने गैस फुल ही रखा है और इसको मैं ढक दूँगी थोड़ी देर के लिए। और देखिए इसको भून गया है। तो यहाँ पर मैं इसको डाल दिया मैंने इसमें तिल। भुने हुए ही रखे थे मेरे पास तो मैंने दो चम्मच जितना तिल डाला है, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है तिल से। तो फिर से मैंने ढक दिया है और गैस फुल ही रखा है। कितने अच्छे से भुन गए हैं, जो ये ब्राउन ब्राउन आ जाता है ना स्पूट, उससे बहुत टेस्टी लगता है। और अब इस टाइम पे दबा के देख रही थी पर स्पैचुले से इतने अच्छे से दबता नहीं है क्योंकि सॉफ्ट होता है वो। तो स्पून से मैंने दबा के देखा है कि आलू आधा सा पक चुका है। तो इस टाइम पे मैं डालूँगी इसमें नमक। पहले नमक नहीं डालना है वरना इसे ब्राउन नहीं होता है, इसीलिए तो अभी डाला है मैंने नमक। पहले ऐसे डाले तो ब्राउन नहीं होता है और वो आलू गल जाता है, इसलिए नमक मैंने बाद में डाला है। और यहाँ पर डाल दिया है मैंने मूंगफली के जो पाउडर मैंने बनाया था, दरदरा सा जो पाउडर बनाया था वो, उसको पहले अच्छे से चलाएँगे, थोड़ा भून लेंगे। तो इसमें क्या है जो मूंगफली के दानों में जो ऑयल रहता है वो रिलीज़ करता है, तो ये भी भुन जाएँगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो बस थोड़ा इस तरीके से भून लेंगे तो अच्छे से टेस्ट आएगा। और देखिए बिल्कुल एकदम कलर चेंज हो जाएगा, वाइट जो पाउडर था तो उससे कलर चेंज हो गया। और यहाँ पर अभी मैंने साबूदाने डाल रही हूँ, तो ऐस थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो गया था तो इसीलिए मैं थोड़ा दबा दबा के निकाल के डाल रही हूँ। और अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और थोड़ा सा डालूँगी इसमें नमक, क्योंकि पहले मैंने कम ही डाला था, वरना फिर आलू सारा नमक ले लेते तो फिर वो खारे खारे हो जाते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा नमक अभी डाला है। और अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और ये देखिए खिचड़ी हो गई है रेडी साबूदाने की। और थोड़ा पानी ज़्यादा होने की वजह से साबूदानों में थोड़ी इस टाइप की हो गई, बाकी हमेशा मेरी बिखरी बिखरी ही बनती है। तो ये देखिए ये हो गई है डिश रेडी साबूदाना खिचड़ी और सिंगोड़े के आटे का हलवा चाहे बोल दो, बर्फ़ी बोल लो, तो रेडी हो चुका है। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करें।